दोस्तो हम सभी जानते हैं जे पानी ही प्रानी के प्रान होता है शरुरी के लिए पानी पिना कितना जरुरी है ये तो हम सभी जानते हैं हवा के बाद डुसरी सबसे ज़्याधा ज़ोरिसिस होटी है वह है पानी हमारा सररी लगबग सटर पोटिश्ट पानी से बना है पानी ही शरी के अलग अलग हिस्षा पॉझट को पहुंसाने में मधड़ करता है हमारे धर्टी मा येने प्रिठी भी से लेकर मानव सरी का सबसे बड़ा हिस्था पानी ही तु है जबकि मोहिला के सरी का बाउन पानी होता है मनिश्य के सरी के लगभग सभी अंगों में पानी पाया जाता है कौम ही लोग जानते होंगे थोस और कड़ी में सुस होने वाली हमारे हड्डियों में 22% तक पानी होता है हमारी डाटों में 10% फेफरों में 85% दिमाग में लगभग 70% मान स्पेशिय में लगभग 70% रख जिसे हमारी मानव सरी की जिबन रिखा कहते हैं उसका 83% ही पानी होता है आग जिसे हम सब कुछ देखते हैं उसका 95% पानी होता है बिना खाना खाये हम कुछ दिन तक जिन्दा रह सकते हैं लेकिन बगेर पानी पिये एक दिन भी रहना मुश्किल हो जाता है पानी ना सिर्फ मनुसी की बाहरी सफाई के लिए ज़रूरी है बलकि सरी के अंदर की सफाई के लिए भी पानी उतना ही ज़रूरी है बुरे सरी की कोने कोने में अक्सिजन पहुंचाने का काम भी पानी ही करता है पानी हमारी सरी के सभी अंगों के लिए बहुत ही ज़रूरी है खासकर हमारी कोशिकावो येनी सेल्स हमारी मस्तिस के काईरे पनली को सुसार रूप से सलाने में, हमारी फेफरो, हमारी पासन की प्रक्रियाओं में मदद करने के साथ चाथ कब्ज और सिने में जलन जेसी समय साथ का सबसे कमन घरी लूप सार पानी ही है परियाप मत्य में पानी पीने से स्किन में जली योजन को बढ़ाने में मदद मिलती है तथा स्किन कोमल और मुलाएम बनी रहती है और टोसा पर जुडिया और उम्रे बढ़ने के निशान नहीं आते है परियाप मत्त में पानी स्वास लेने और मलतियाक करने जैसी सरी की विभिन्नों क्रियाओं को नियोंटित करता है बहुत सी स्वास्थ से जोरी समसाओं का समधन के बला पानी पिकर कर सकते हैं परियाप मत्ता सही समय और सही धंग से पानी पिकर हम बहुत सरी ब्यमारियों को हमारी सरी से आसानी से भगा सकते हैं सिफ पानी पिकर ही हम खुट को स्वास्तर और उर्जाबन बनाए रख सकते हैं कितनी महत पूर्ण सीज होने के बाब जूर भी पानी पीने से जुरी तमाम तरकी सब्धनियों को अक्सर ही हम नजर अन्राज कर देते हैं जैसे कब कब पानी पीना साहिए, कितना पानी पीना साहिए, कैसे पानी पीना साहिए, कब कब पानी नहीं पीना साहिए, कैसी पात्रों में पानी पीना साहिए, और कैसी पानी पीना साहिए अरिवेत के अनुसार आपकी सरी की कुछ प्राक्रितिक जरूरते होती है जिसे आपको भूख, प्यास, निन, पेशाब और सौस जेसे संकित मिलते हैं इसलिए जब आपको भूख लगे खाना खाना साही जब प्यास लगे जब पानी की जरूरत में सुसो प्यास लगने का मतलब है कि सरी को पानी की जरूरत है आपकी सरी में पानी की कमी पेशाब की रंग से ही पता सलता है अगर पेशाब की रंग पीली हो तो इसका मतलब है सरी में पानी की कमी है तो इसमें मुझद कोई सारे हल्दी बेक्टिरिया, एंटिबायोटिक और एंटिसेप्टिक ओसोड्य गून, हमारे पेत समन्धी बिमार्यों समित, सरी के हानीकारक तत्व को खतम करने में कारगर होता है। सबेरे उठकर पानी पीने से हमारे पेत अच्छे तरह से साप होता है, और सरी दिन भर हाइडेट रहता है। दोस्तो जथर अगनी पेत का उन्ने को पसाने वाली गर्मी होती है। जथर या पेत के अंदर का वो सरी क्ताब जिसे खाया हुआ अन्न पस्ता है। अगर खाना खाते ही हम पानी पीलेते हैं, तो यह जथर अगनी थंदा पर जाथा है। और खाना पेत में पसने लगता है। और एन्जाइम बनने की मत्र में भी कमी आती है। इसके प्रविनाम सरुप ब्यक्ति के सरी में एसिद का इस्तर बढ़ने से सिने में जलन जैसी समेशा हो सकती है। वैसे ही अगर खाना खाने से पहले हम पानी पी लेते हैं तो हमारी भूख ही खतम हो जाती है। इसलिए खाना खाना के 30 मिनिट पहले या एक घंदा बाद ही पानी पीना साहिए। हालाकि हमारे सरी को कितनी पानी की जरुरत है यह इस बात पर निभर करता है। आपकी उम्री कितनी हैं आपकी वजन आप कैसे बाता बढ़न में रहते हैं। महा का मोसम कैसा है और आप दिन भर कितनी फिजिकल एक्टिविटी करते हैं। परियाप मत्राप में पानी पीने से सरी का मेताबोलिजम अच्छा रहता है। जिससे हमरे पासं सही तरीके से होता है। साथी पानी पीते रहने से हम ज़ादा खाने की आदत से भी खुट को दूर रख सकते हैं। इसका कारणी यह है कि जो अब हम पानी पीते हैं तो हमणी मूग के लार भी पानी में मिलकर पेट के अंदर जाती है। और हमारी पासंटोंटों को मजबूर करता है हमारी मूग कीलर में ऐसी कोई हेल्दी बेक्टेरिया होते हैं जो पेट के लिए बहुत ही फाइडेमन होते हैं पानी को धीरे धीरे पीने से पासंटोंटों मजबूर होता है हम में से बहुत लोग पानी पीने को लेको टामाम तरकी गलतिया करते हैं पानी की बोतल खुली और गदगद करके पेलिया लेकिन क्या ये पानी पीने का सही तरिका है आपके सरी का disorder होना यानी बेढ़ं होने का आपके पानी पिने के तोरी के से बड़ा गेहरा समन होता है आपने कभी किसी पक्षी को मोटा होते देखे हैं क्या आप सेर को कुट्टे को हीरन को मोटा होते देखे हैं इसलिए इन इसलिए शक्रणॷे गुद कर पानिसलियों के शुदल होता है हम मौनीश्यको भी घूट गुट कर पीन अरिवेत् के अनुसार खड़े joka कर कभी पानि नहीं पीना साहिए हमेशा बेटकर आराम से एकदम रिलेक्स होकर पानी पीना साहिए खड़े होकर पानी पीने से हमारे सरी के हड्डियों के जोरों में असर पर सकता है जिससे आर्ट्राइट इसका खट रारा रहता है इसके साथ साथ जब कोई व्यक्ति खड़े होकर पानी पीता है निश्ले पेट की तरब तेजी से बढ़ता है या पानी में जमा उसुद्यों को पित्ता सई में जमा कर देता है जो किड्नी के लिए बहुत ही हानिका रखोता है हमेशा बोतल या ग्लास में मूह लगा कर पानी पीना सही है जब हम उपर से पानी पीते हैं तो पानी के साथ- बहुत सार गयास पी पेट के अंदर शले जाते हैं जिससे हमरी सिन्वें जलन या ऐसीडीटी की समय सह बोतल में रखा हुआ पानी देखने में जितना सधार होता है अगर आपको पानी पिने का सही तरीका और सही समय का पता नहीं है तो पानी जैसे प्रकिति का विंद करता है अरिवेट की माने तो आप किस तरह से पानी पीते हैं इसका आपके सिहत पर असर पढ़ता है आएए जानते हैं पानी पिने से जुर्णी साब धानियों के बाड़े में नहाने से तुरंद आगे कभी भी पानी नहीं पीना सही है हमेशा नहाने से आधा गूंटा पेले पान पानी जोरे पीना सहिए जिसे दिखत न हो कभी बھی SOUND कि तुरन बाद पानी नहीं पीना सहिए गार्मसाय या कौफी अधि के समय से घरी श्या dared already फाल खाने के बाद भी पानी नहीं पीना सहिए प्तो पूर्टन में पानी पीना उठना ही जरूरी है। और यह उतना गुटोपुन विचए हैं, जिसको हम कभी नजर अन्दाज भी नहीं कर सकते हैं। आखिर सही पास्तों या सही बटटन में पानी पिने से हमको क्या क्या लाब मिल चकता है सलिये जानते है सोने के बटन का पानी सोने की बटन का पानी हमारी दिमाग की गूप्वनारी को जाग differenti करने में समटकरी है और इसे सर्डियों में पीना साहिए, तंबे के बॉटन का पानी, अर्वेट की मैनोता अनुसार, तंबे की बॉटन का पानी तीन दोसो, बात, कफ और पित को संतुलित रखकर आपके पेट और गले से जुरी बिमारियों को काफी हद तक ठीक करने में मदद करता है, इसके अल गर्मयों में पीना उपध्यूगी है, मित्टी के घड़ए का पानी, मित्टी के घड़ए में रखा पानी पीने से सरी की जलन, त्वसास से समन्धी कोई परिशानिया, मानसिक बेदना तथा पेट की बिमारिय को डूर करने में सहारेक है, यह फोरे फुन सी मुहा से और त् परपड़ा है इन बोटलों में पानी पीना केंसर के एक बड़ी वज़ा हो सकता है प्लास्टिक बोटल जब धुप में गर्म हो जाती है तो फिर फ्लास्टिक में मुझद केमिकल का रिशाव होने लगता है और यह पानी में घुलकर हमरे बोदी को काफी नुक्सान पहुंसा में इसके संब्सक्राइब में पानी पिना साहिएए या वर्फ वाला पानी पीने शरी के कुछ उंग्णव में ळख्ट में और नहीं हें नुक्सान होता है इसके forcément मगूं पानी पीना साहिए जिसे हमारी सरी से बिसला पड़ाट बाहर निकल जाते हैं और हमें कोई शारी बीमारी से बसने में मदद करता है उसी प्रकार ज्यादा गर्म पानी की सेवन से भी हमें दूर रहना साहिए गर्म पानी के अधिक सेवन से जोड़ों में लुब्रीकेंदिया बर्टी जा रही है इसका एक करण गर्म पानी का ज्यादा सेवन ही है पानी पीने से जूरी इन साधारन नियोमों को अगर आप सच्छे दिल से अपने डे टुदे लाइफ में अपनाएंगे तो विश्वास किजिए आपको कुसी दिनों में इसके समत करी फाइड़े मिलने ल और आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन्स के लिए बैल आइकन को ज़रू प्रेस करें फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तब के लिए धन्यवाद